हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर Navy ने एक 2017 की वैकेंसी यहाँ पर रद्द कर दी। जिस दिन यहाँ पर ये नोटिस आया था ऑफिशियल साइट पर, उसी दिन मैंने देख लिया था। मैंने सोचा आपके कोई काम का ये नोटिस नहीं है, इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाया। पर काफ़ी छात्रों का यहाँ पर Whatsapp पर मैसेज आने पर कमेंट, जो पुराने वीडियो उन पर कमेंट कर रहे हैं कि ये भी भर्ती 2021 वाली जो ट्रेडमैन की वैकेंसी है वो भी रद्द होगी, 2017 की वैकेंसी रद्द हो गई तो 2021 की भी रद्द होगी। ये इतनी जो बातें आ रही थी, तो इसीलिए मैंने सोचा आपके लिए एक थोड़ा सा क्लियरिफाई कर दिया जाए। आखिर यहाँ पर ये जो भी हुआ है वो बुरा है, पर 2021 की वैकेंसी के ऊपर क्या इसका प्रभाव पड़ने वाला है वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा आगे की हर प्रकार की जेन्युइन अपडेट के लिए। तो दोस्तों ये Navy सिविलियन की ऑफिशियली वेबसाइट है, इसके अंदर ही जो अपडेट आता है वो इस पर ही आता है। इस पर ही आपकी Navy Tradesman की डिपार्टमेंटल एग्जाम आई थी कुछ दिन पहले। और अब दोस्तों यहाँ पर ये नोटिस आया आपका corrigendum advertisement for direct recruitment. तो यहाँ पर कोरिजेंडम यानी कि संशोधन एक यहाँ पर जारी किया है।
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए Whatsapp नंबर, क्योंकि अब चाहे मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर Doubt, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके Whatsapp पर। बस अपने फ़ोन के अंदर Doubtnut का 8400400400 Whatsapp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर आपका जो भी आपका Doubt है उस सवाल की photo खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT, NEET, JEE, CBSE board और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल Whatsapp कीजिए और अपने Doubt को out कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
तो इसे हम सिंपली Download करेंगे तो इसके अंदर आपकी 2021 की वैकेंसी का कुछ भी नहीं है और रिजल्ट को लेकर भी दोस्तों कोई अपडेट अभी तक नहीं आया है। जैसे ही अपडेट आएगा तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है। तो देखते हो सितंबर 2021 में ये जो आपका नोटिफिकेशन आया था जीरो वन दो हज़ार सत्रह के नाम से, जो 2 और 8 दिसंबर के बीच में जो रोजगार समाचार पत्र आया था उसके अंदर ये नोटिफिकेशन आया था और ये ऑनलाइन फॉर्म भरे गए थे। नोटिफिकेशन भी मैं आपको दिखा दूंगा। इसके अंदर यहाँ पर ये जो वैकेंसी थी वो यहाँ पर कैंसिल कर दी गई है एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न की वजह से, यानी कि प्रशासनिक कारणों की वजह से आपकी वैकेंसी है वो रद्द कर दी गई है। अब हो सकता है इसमें फॉर्म नहीं भरे गए हों, या फिर हो सकता है कम फॉर्म भरे गए हों, या फिर हो सकता है ये वैकेंसी कंप्लीट हो गई होगी, कोई बचे हुए वैकेंसी कुछ भी करके, पर इसका कुछ भी ऐसा मतलब रीज़न है वो Navy ने साफ नहीं किया है कि हम इस वजह से इस वैकेंसी को रद्द कर रहे हैं। तो सिर्फ यही लिखा है कि प्रशासनिक कारणों की वजह से ये वैकेंसी रद्द की जा रही है। और ये जो दूसरी वैकेंसी थी इसमें एमटीएस की जो माली, धोबी और बार्बर वगैरह की जो वैकेंसी थी वो भी यहाँ पर दी फॉलोइंग Post of recruitment hereby cancelled due to administrative reason, तो ये भी आपका यहाँ पर कैंसिल कर दी गई है। और तीसरी वैकेंसी थी स्टाफ नर्स की, ये 2017 के अंदर ही आई थी दोस्तों ये वैकेंसी। ये एम्प्लॉयमेंट नोटिस अलग अलग था, ये आपका 18 नवंबर से 24 नवंबर था, वो 2 दिसंबर से 18 दिसंबर था और ये भी 2 दिसंबर से 8 दिसंबर तक था। तो इसमें जो थी स्टाफ नर्स की, फायर इंजन ड्राइवर, कुक वगैरह की, एमटीएस मिनिस्ट्रियल की जो पोस्ट थी, तो इसमें यहाँ पर जो स्टाफ नर्स और टेलीफोन ऑपरेटर या फिर swimming instructor, fire engine driver और कुक की जो पोस्ट थी, इनके अंदर नो एलिजिबल कैंडिडेट फाउंड किए गए, यानी कि कोई कैंडिडेट इसमें नहीं मिला एलिजिबल कैंडिडेट, तो यहाँ पर ये वैकेंसी रद्द कर दी गई है। अब दोस्तों जो दूसरी वैकेंसी है वो भी यहाँ पर कैंसिल कर दी गई एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन की वजह से। अब ये वैकेंसी रद्द की गई तो इसकी वजह से काफ़ी छात्र परेशान हो रहे हैं कि 2021 की वैकेंसी भी रद्द हो जाएगी। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, आप बिल्कुल अपने दिमाग से सारी चीज़ें निकाल दें कि 2021 की वैकेंसी रद्द हो जाएगी। आप वेट कीजिए रिजल्ट का। ये वैकेंसी 100% मैं आपको बोल दूं कि ये वैकेंसी ऐसा कुछ भी नहीं होगा, इसमें रद्द वद्द कुछ नहीं होगा। और Navy Tradesman की वैकेंसी का इतिहास भी आपको बता दूं कि 2017 के अंदर वैकेंसी आई थी 300 के समथिंग पदों पर, तीन सौ चौरासी के समथिंग पदों पर वो वैकेंसी कंप्लीट हुई थी और छात्र अभी जॉब भी कर रहे हैं। फिर आपकी जो वैकेंसी आई थी 2019 में आई थी, जिसके अंदर लगभग पाँच सौ चौवन वैकेंसी थी, वो भी आज यहाँ पर ड्यूटी कर रहे हैं और उनकी वेटिंग भी ली, ली जा रही। तो अगर वैकेंसी ही कैंसिल करना होता तो वो वेटिंग लिस्ट से भी छात्रों को कोई नहीं बुलाता। तो ये सब बातें आप अपने दिमाग से निकाल लीजिए। और अब यहाँ पर वैकेंसी आई है 2021 में, जो कि आपकी ग्यारह सौ उनसठ पदों पर है। तो ये यहाँ पर तीन बड़ी वैकेंसियाँ जो पीछे की मैंने देखी हैं, काफ़ी रिसर्च के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो मैंने उसमें सारी चीज़ें देखी हैं कि तीन सौ चौरासी वाली वैकेंसी भी कंप्लीट हुई है, रिजल्ट वगैरह सब कुछ आया है, इसका भी यहाँ पर वेटिंग लिस्ट इसका भी आया है और वेटिंग लिस्ट इसका भी आया है। और इससे पहले शायद 2015 में वैकेंसी आई थी। तो हर बार हर लगभग हर दो साल के अंतराल में यहाँ पर ये वैकेंसी आती है। तो जो नई वैकेंसी का वेट कर रहे हैं कि Navy Tradesman की नई वैकेंसी कब आएगी, तो उनके लिए एक्सेप्टेड रहेगा आपका 2023 के अंदर, क्योंकि 2022 में जो यहाँ पर ये चल रहे हैं इनको ज्वाइनिंग दिया जाएगा 2022 में। तो हो सकता है 2023 आपका मार्च अप्रैल तक आपको ये वैकेंसी और जो नई वैकेंसी है वो देखने को मिल सकती है। तो ये नई वैकेंसी को लेकर था। और बाकी दोस्तों अपने दिमाग से जो भी डाउट है ये सारे डाउट निकालिए फालतू की। हाँ ये जो भी है मतलब कुछ वैकेंसी तो हो सकता है एलिजिबल कैंडिडेट नहीं मिले इसी वजह से रद्द की गई, बाकी क्या रीज़न रहा है इसका हमें भी नहीं पता। पर जो अगर जैसे ये आपकी Navy Tradesman की जिसमें इतने छात्र एग्जाम देते हैं और ये वैकेंसी रद्द होती है तो ये गलत है। तो उसमें भी ऐसी बात नहीं है, जो भी हुआ है बुरा हुआ है, काफ़ी छात्र काफ़ी डिपार्टमेंट में होता रहता है, वैकेंसी आपकी आती है रद्द भी होती रहती है, तो वो उनका कुछ स्पेशल रीज़न रहता है किस वजह से क्या रहता है, वो यहाँ पर सब कुछ इंटरनली रहता है, तो उसको ओपन में नहीं लाया जाता।
तो आप ये, मैं बेसिकली इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि ये वैकेंसी आपकी हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं श्योर हूँ इस चीज़ को लेकर Navy Tradesman की वैकेंसी पूरी होगी। ये आपके दिमाग में कोई डाउट नहीं आना चाहिए कि वैकेंसी रद्द होगा। और बाकी आपको कोई बता रहा है, कोई कुछ भी कर रहा है तो उन पर आपको ज़्यादा विश्वास है तो वो आप देख लीजिए। बाकी रिज़ल्ट को लेकर कमेंट आते हैं तो उनके लिए मैं बता दूं, देखो रिज़ल्ट का मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन अभी नहीं मिला है। मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन था वो मैंने पहले आपके साथ शेयर किया, जिस टाइम में मुझे थोड़ा आइडिया था कि इस टाइम में आना चाहिए, पर वो वैसा कुछ नहीं हुआ है। पर अब दोस्तों जो भी मैंने सोर्स लगाए हैं, जो आपके आपका आरटीआई के थ्रू पता किया है या फिर आपका आरटीआई के अलावा आपका कॉल करके, जैसे कि 525 नंबर है उस पर कॉल किया है, 707 नंबर है लास्ट में उस पर कॉल किया है, तो उन सबसे कोई एक एग्जैक्ट डेट नहीं पता लग रहा है। उनसे सिर्फ यही रिप्लाई आ रहा है कि जल्द ही रिजल्ट आएगा। अब वो हो सकता है जल्दी आपका सितंबर में भी एंड तक आ जाए या फिर अक्टूबर में आ जाए, या फिर अक्टूबर अक्टूबर में तो मैक्सिमम चांसेस आना ही आना है, पर हो सकता है सितंबर में भी आ जाए और हो सकता है अक्टूबर में भी आ जाए। तो वो कोई एग्जैक्ट डेट यहाँ पर नहीं निकल कर आ रही है। बेसिकली बात यही मैं आपको कहना चाहता हूँ कि एग्जैक्ट डेट नहीं है। और 707 नंबर करके जो लास्ट वाला नंबर है वो यहाँ पर टेक्निकल टीम का नंबर है, तो वो तो वैसे भी यहाँ पर कुछ भी नहीं बताएंगे आपको। Five zero five two five zero two five ये जो नंबर है लास्ट में जीरो फाइव टू फाइव, ये नेवी सिविलियन की जो भी वैकेंसी आती है उनका यहाँ पर ये ऑफिशियली नंबर है। पर इन्होंने पता नहीं क्या किया है कि आपकी Navy Tradesman की वैकेंसी का एग्ज़ाम होते ही यहाँ पर ये नंबर मिल ही नहीं पा रहा है, क्योंकि उनको उनके पास काफ़ी छात्रों ने कॉल किया होगा, इस वजह से यहाँ पर ये नंबर नहीं मिल पा रहा है। इन, इस नंबर पर आपको इन्फॉर्मेशन जो भी मिलेगी वो जेन्युइन मिलेगी। इस नंबर पर पहले यहाँ पर अपडेट मिला था कि यहाँ पर रिज़ल्ट है वो सितंबर से पहले नहीं आएगा, ये यहाँ पर अपडेट मिला था, तो सितंबर से पहले रिजल्ट नहीं आया। तो इस नंबर पर आप अगर आपका कॉन्टैक्ट होता है नेवी की साइट पर मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो इस नंबर पर अगर आपका कॉल लगता है या फिर कॉन्टैक्ट होता है तो आप ज़रूर करें, अदरवाइज़ दोस्तों यहाँ पर कोई भी अपना टाइम वेस्ट ना करे। बाकी जो भी अपडेट आएगा आपके साथ ज़रूर शेयर किया जाएगा, तो वो चीज़ें आप अपने दिमाग से निकाल दें। तो आगे की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। एक आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए बनाया कि आपके दिमाग में जो भी नेगेटिविटी आ रही है वो निकालिए और वैकेंसी पूरा होगा। सबके जिनके भी अच्छे नंबर हैं, अच्छी यहाँ पर पोस्ट है, काफ़ी सिलेक्शन भी होंगे, काफ़ी कम नंबर वालों के भी सिलेक्शन होंगे और वेटिंग लिस्ट भी आएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।